गुजरात के कच के भुज की होमगाड ओफिस में सालों पुराना बेशकीमती खजाना मिलने से लोग अचम्बे में पड़ गए हैं का टूटा हुआ में जैसा दीख रहे मकान के अंदर जो दीख रहा है वहाँ पर पर पतारा रखा हुआ था। यहां पर कोई पड़ी और तालेक के नजर पड़ते ही उन्होंने खोला तो उसकी अंदर से पूरा खजाना निकला और इन्होंने वईवटी तंत्र को बुला के सब के सब मुहीं पे उनको सुपरत कर दिया है बुच शहर के महादेव गेट पर सालों पहले तैसीलदार कारेले हुआ करता था और अब वहाँ जिला और होमगाड यूनिट का करेले है यहां सद्यों पुराना खजाना सालों से पड़ा हुआ था जो अचानक लोगों की नजर में आया है यहां टेबल जैसे एक बड़े से बक्से का ताला जब तो पता चला इसके अंदर तो सालों पुराना खजाना बेश किम्ति वस्तवे भी हैं जो राजा महराजां की युक्ती हैं वो खंबे की जैसे दीक रहते ऐसी इसी ती और दूसरे दो जो हम बता देते हैं के नोबतवादक और दो तबल्ची होते हैं और जो पूराने जमाने में राधा साब है उनको कोल किया और प्रांच साब ने तुरंट यहां के जो मामलदार्श भी है और सरकल है और जागीर साकाजी से कहा जाता है उनके क्लारकों को बेजा और हमारी यह फिसको उस दिन असील कर दिया गया और दूसरे दिन जब सब मेरी और मामलदार के साथ मिलकर हमने यहां पंचनामा किया तो करीबन बीस अलग अलग प्रकार की यहां पर जो एंटिक चीज कहा जाए और चांदी की जो कहा जाए वो मैंने मामलदार्श भी को सुपरत किया उच अदेकारियों के आदेश पर अब इसे जिला ट्रेजरी को सौब दिया गया है इस खजाने में कौन कौन सी चीजें हैं कितनी पुरानी है उसकी कीमत क्या है और कहां से लाए गई थी इसकी जाच की जा रही है यहाँ पे जिला कमंडर्श ऐसाब की चिंबर ही नी जिला कमंडर्श साब की चिंबर हमारे यूनिट कचरी में रखी थी और यहाँ पे बैठने के लिए कोड़ सी बगे रही लेकिन टेबल नहीं थी इसलिए यहाँ पे जो किचरा का डग पढ़ा है वहाँ से अप का पर्म के समय यहां पर ऐसे बोला जाता है कि पुराना जो पटा राथा वो रखा हुआ था और उसमें से वो पुरानी चांदी का हाथी वो सब निकला हुए है जो बात चल रहे ही होमगाड कचरी में से एक खजाना मिला है एक चोली द्वारकानाथ जागिर यहां पर है जिसमें एक जुला यूज होता था जन्रली साल में एक बार वैसे पुरा यह लकड़े का बना हुआ है उस पे चांदी का वरक है यह द्वारकानाथ जागिर की संपत जो टूट जाने के बाद उप्योग नहीं हो रही थी तो उन्होंने जागिर शाखा में जमा करवाया था जो तीजोरी कचरी में रहता था अभी इतना पता चला है कि यह जागिर की संपति है वो कैसे वहाँ छुट गया था उसकी तपास चल रही है पर बेजिकली यह राज जोला बोलते है गुचराती में उजूला है उसके आजू-बाजू में जो प्रतिमाय रखी जाती है वो प्रतिमाय मिली है और एक बंदुक मिली है जो पुराने समय की टूटी हुई है आगे क्या करयोगे और यह जैसे पता चला हमने अपने स्टाप को भेजा है उसको सिल करके अपने कश्टडी में ले लिया है और आगे इसकी तपास कर रहे हैं कि वह अभी तक वहां क्यों था